दुनिया में सायद ही कोई देश होगा जहां हिंदी नहीं बोली जाती हो विश्व आर्थिक मंच की गर्णा के अनुसार यह विश्व की 10 सक्तिसाली भाषाओं में सामिल है वैस्विक इस्तर पर हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए भारत सरकार के विदेश मंत्राले द्वारा विश्व हिंदी समेलन का आयोजन किया जाता है सन 1975 में पहला विश्व हिंदी समेलन 10 जन्वरी से 14 जन्वरी तक महराष्ट राज्जी के नाकपुर में आयोजित किया गया था विश्व हिंदी समेलन की संकल्पना राष्ट भासा प्रचार समीती वर्धा द्वारा 1973 में की गई थी और तब से अब तक देश के साथ विडेशों में 11 बार विश्व हिंदी समेलन का आयोजन किया जा चुका है हल ही में 11 विश्व हिंदी समेलन का आयोजन तीसरी बार लगु भारत कहे जाने वाले मौरिसस में 18 से 20 अगस्त 2018 तक स्वामी विवेकानन अंतराष्ट सभाकेंद्र पाई में किया गया यह समेलन भारत के विदेश मंत्राले द्वारा मौरिसस सरकार के सहयोग से आयोजित किया गया था इस समेलन का सुभंकर, भारत के राष्ट पक्ची मोर, तथा मौरिसस के राष्ट पक्ची डोडो को मिला कर रुचित यादाव द्वारा डिजाइन किया गया था समेलन का मुख्य विशय हिंदी विश्व और भारती संस्कृति पर अधारित था परंपरा अनुसार सम्मेलन में हिंदी के छेत्र में विशेष योगदान के लिए 18 मौरिससी तथा 18 विदेशी हिंदी सेवी विद्वानों को एवं दो भारती तथा 3 विदेशी संस्थानों को विश्व हिंदी सम्मान से सम्मानित किया गया इसके साथ ही संमेलन में श्री पावलूरी, सिवराम, कृष्णैया तथा स्वर्गी स्री ब्रजलाल, धन्पत को विशिष्ट हिंदी सम्मान एवाम मौरिसस के हिंदी सिक्छक, स्री सिुपूजन, गोतं, लाल बिहारी तथा स्रीमती नारायनी हिरामन को सर्वसरेष्ट हिंदी सिक्षक का सम्मान भी दिया गया। मॉरिसस में इसके पहले भी 1976 में दूसरे विश्व हिंदी सम्मेलन और 1993 में चौथे विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन किया जा चुका है। भारत में 1975 में प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन, 1983 में तीसरे विश्व हिंदी सम्मेलन, एवं 2015 में दसवा विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन किया गया है। इसके अलावा 1996 में पांचवा विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन टिनिडाड एवं टोबेगो में, 1999 में छटा विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन यूके में, 2003 में सातवा विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन सूरिनाम में, 2007 में आठवा विश्व हिंदी सम्मेलन का दक्षिन अफ्रिका में किया गया था इसके साथ ही बारवा विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन फिजी में प्रस्तावित है उमीद करते हैं दोस्तों आपको आज का हमारे वीडियो पसंद आया होगा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद